लोग सबामे विपक्ष के निता राहूल गांधी के हिंदुवादी हिंसक बयान पर शोसेना पी आक्रमक हो गई है राहूल गांधी पर निशाना सात्ति वे शोसेना की गोंदिया जिला प्रमुख मुकेश शिवहरे ने कहा कि राहूल गांधी का यह कहना कि जो लोग खुद क को हिंदू कहते हैं वहिंसा फिला रहे हैं इसे पता चलता है कि राहुल गांदी को धर्म का कोई ग्यान नी है वहिंदू बनकर अधर में बनके हैं लगता है राहुल गांदी को धर्म का कोई ध्यान नी है वहिंदू बनकर अधर में बनके हैं हिंदू होनी का दिखावा करने वाले आज हमें हिंदु धम का पार पड़ा रहें राहुल को खुद नी पता कि उनका धर्म क्या है वह सनातन हिंदु धम से संभत इतनी है और नहीं उसने इसाई या इसलाम धम अपना है शिवसना के जिला प्रमुक ने राहुल गांदी की बयान की कड़े शब्दों में निं विरूत करती है राहुल गांदी खुद हिंदु होने के बावजूद हिंदु समाज के लिए ये बात बोलना ये दर्शाता है कि राहुल गांदी हिंदु है कि नहीं है और राहुल गांदी हिंदु है तो हिंदुतों के उपर में जो बयान उन्होंने दिया है मैं आपके मा राहुल गांदी ने माफी मांगना चाहिए यह दर्साता है कि राहुल गांदी आपना आपा खो बैठे हैं कल आपने देखा होगा कि भगवान शिव का फोटो लेके आ गए राहुल गांदी कभी जन्यों डाल के पूजा कर लेते हैं राहुल गांदी कभी भगवान शिव जी कि शंसत के अंदर में फोटो दिखाते हैं, तो ये मानसिक्ता के अंदर में राहुल गांधी अपने दिमाग का आपा खो बैठे, उन्होंने मैं फिर से पुनह ये बाद बोलता हूं, कि राहुल गांधी हिंदू है, कि नहीं है, अब ये सवालिया निसान खड़ा होता है, अगर वो माफी नहीं मांगते हैं, तो सिवसेना, जितने हिंदूवादी संगठन है, सब एक होकर पूरे भारत वर्ष के अंदर में राहुल गांधी का विरोध करेंगे. और मांग कामल स्कूल, अजिनी स्क्वेर, नाखपूर.